हरिओम। दुनिया की हर चीज़ अपने मूल की तरफ बढ़ती है। हमारा जो मूल स्वरूप है वो है आनंद, वो है शाश्वत, वो है शांति, वो है प्रकाश। इसलिए व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति जीवन की किसी भी स्थिति में क्यों ना हो, वो उस स्थिति में रहते हुए भी, बुरी से बुरी हालत में रहते हुए भी ये चाहता है कि मैं अच्छे से अच्छी हालत में पहुँच जाऊँ, जिससे कि मुझे जीवन में आनंद मिले। अंधेरे में है तो चाहता है कि मुझे जीवन में रोशनी मिले, चाहे वो रोशनी खुले गगन की है और चाहे वो रोशनी ज्ञान की है। मरणासन्न व्यक्ति भी ये चाहता है कि मैं जी जाऊं और जीवन से मेरा साथ ना छूटे, क्योंकि उसका मूल स्वरूप शाश्वत है, यानी हमेशा रहने वाला। शरीर हमेशा नहीं रहेगा, इसलिए जब तक ये हमारे पास है, ये साधन के रूप में परमात्मा ने हमें दिया है। इसका हम इस्तेमाल करते हैं आनंद को पाने के लिए, सौंदर्य तक पहुंचने के लिए, प्रकाश की तरफ पहुंचने के लिए और जीवन की तरफ पहुंचने के लिए। जब शरीर नहीं भी रहता तो हम फिर एक चिरंतन जीवन, शाश्वत जीवन, परम आनंद, परम प्रकाश और परम शांति के अंग ही नहीं बन जाते, बल्कि उसमें समाहित हो जाते हैं। इस बात को सोचने, समझने, फिर उस राह पर चलने का जो मार्ग है वो है योग साधना, आत्म साधना, अध्यात्म साधना। तो हम चाहते हैं, लेकिन अब इसको सीधे सीधे पाना मुश्किल हो जाता है। हमारी यात्रा अगर बीच में कहीं रुक गई है तो हम वहाँ से चलते हैं। ज़्यादा दिन रुक गई यात्रा तो फिर नए सिरे से प्रयास करना पड़ता है। और अगर केवल ठहराव, ठिठकाव आया है तो फिर जहाँ रुके थे वहाँ से भी आगे चल सकते हैं।
ऐसा नहीं होता कि हमने योग के मार्ग को समझा हो, अपनाना चाहा हो और हम जान भी गए, जैसे मैंने अभी आपसे चर्चा में कहा कि हम शांतिमय हैं, आनंद रूप हैं, प्रकाश रूप हैं, जीवन रूप हैं, तो हमें तत्काल उस ऊंचाई को पाने का अधिकार है, लेकिन वो तत्काल ऊंचाई मिलेगी नहीं। उसके लिए आप जो प्रतिदिन की साधना करेंगे, मैं इस चर्चा को यहाँ इसलिए कर रहा हूँ कि ये एक विशेष सत्र है जो योग साधक ख़ास तौर से जो योग से परिचित हैं, योग के नाम से परिचित हैं और योग जिज्ञासु भी हैं, बहुत से तो योग शिक्षक भी हैं। शिक्षक होते हुए भी हमें बहुत कुछ सीखना होता है। जैसे मैं एक साधक होने में अपना गौरव अनुभव करता हूँ और वो मेरा गौरवपूर्ण पहचान है। आप मुझे कितना भी अच्छा साधक मान लें, कितना भी विषय का ज्ञाता मान लें, लेकिन मेरा जो अधिकार है योग साधक होने का, वही मेरी शक्ति है। उससे संभावनाओं के द्वार खुलते रहते हैं, नित नए अन्वेषण हम लोगों के स्तर से होते रहते हैं, आत्मानुभव होते हैं, जिनको हम अधिकारी के साथ, क्योंकि आप अधिकारी हैं इसलिए आपके साथ साझा करते हैं। कोई ज़रूरी नहीं कि जिस जिससे हम साझा कर रहे हैं वो अधिकारी हों ही और उन्हें पता भी हो कि अधिकारी हैं। बहुत बार तो संवाद के बाद पता चलता है कि अरे हम भी तो अधिकारी थे, हम क्यों अभी तक इस बात से वंचित चले आ रहे थे। तो आप अधिकारी हैं इसलिए आपको ये पता होना चाहिए कि जो सीधे सीधे ध्यान की बात करते हैं, सीधे सीधे हम कुंडलिनी जागरण की बात करते हैं, सीधे सीधे परम आनंद को पाने की बात करते हैं, सीधे सीधे प्रकाशमान जीवन हो जाने की बात करते हैं, तो उसमें सत्य है, लेकिन वो बात तक ही सत्य है। अनुभूति में जब तक सत्य नहीं आता है तब तक हम उसको रियलाइजेशन नहीं कह सकते। रियलाइजेशन के लिए हमें निरंतर अभ्यास की ज़रूरत है। मैं अगर आपको प्राणायाम की बात कर रहा था पिछले कुछ समय से, तो प्राणायाम के लिए किन किन तैयारियों की ज़रूरत थी ये भी बताया गया था। प्राणायाम के आधारभूत जो आवश्यकताएं हैं वो क्या हैं ये भी बताया गया था। प्राणायाम और सांसायाम में क्या भेद है ये भी आपको निवेदन किया था। प्राण श्वास के माध्यम से कैसे हम प्राणायाम के द्वारा पकड़ सकते हैं, इस बात पर भी हमने चर्चा की थी। लेकिन वो वो साधक ही पकड़ेंगे जो जो साधक उसको प्रतिदिन के अभ्यास में, उस पद्धति को प्रतिदिन के अभ्यास में लाते रहेंगे। शरीर हमने स्वस्थ कर लिया है, चाहे प्राकृतिक चिकित्सा के माध्यम से, दवाइयों के माध्यम से, व्यायाम के माध्यम से, खेल कूद के माध्यम से, आसन के माध्यम से। और उसके बाद हम कहते हैं अब मैं ठीक हूँ, अब हम अभ्यास करते हैं आगे ध्यान की गहराई में जाने का या ध्यान की साधना को करने का। तो उतने के लिए भी हमें प्रतिदिन, जैसे प्रतिदिन कपड़े को पहनने से पहले झाड़ लेना एक बार ज़रूरी है, जैसे भोजन करने से पहले प्रतिदिन दांत साफ कर लेना ज़रूरी है, जैसे सो कर के जब आप जगते हैं तो दिन भर का पुरुषार्थ करने के लिए आपका अंगड़ाई ले लेना ज़रूरी है, जैसे आप खेलेंगे तो वार्म अप करना ज़रूरी है, जिम्नेजियम करेंगे, योगाभ्यास करेंगे तो फिर कुछ आरंभिक व्यायाम ज़रूरी हैं। ऐसे ही गहरे से गहरे साधक को भी ध्यान में बैठने से पहले, आत्म साधना के लिए, अभ्यास के लिए बैठने से पहले शरीर को थोड़ा सा अनुकूल कर लेना ज़रूरी है। तो आइए, कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनको हम प्रतिदिन थोड़ी सी देर के लिए करें और उसके बाद फिर हम निश्चिंत होकर के बैठ सकें। निश्चिंत होकर के बैठने का मतलब क्या है कि आप जब ध्यान के लिए बैठते हैं, ध्यानावस्थित तदगतेन मनसा, इस रूप में जब बैठते हैं तो आप शरीर की तरफ से निश्चिंत हो सकें। वो आपको सहयोग करे, केवल ये मांसपेशियाँ ही नहीं बल्कि इनके भीतर के भी जो अंग हैं, सिस्टम्स हैं, वो हमारा सहयोग करें। हम शरीर को सुरक्षित रखते हुए उससे आगे की यात्रा पर चलें, क्योंकि केवल आज तक ही शरीर नहीं है। हो सकता है आज तक ही ये हो, ये विधाता की व्यवस्था है, लेकिन आपको अभ्यास करने के लिए कल भी इसकी ज़रूरत पड़ेगी। आपको हो सकता है कि जितना जीवन हमें मिला है उसमें कितने भी वर्ष क्यों ना हो, उतने समय इसकी ज़रूरत पड़ेगी लौकिक कर्म करने के लिए भी और अलौकिक उपलब्धियाँ करने के लिए भी इसकी ज़रूरत पड़ेगी। तो फिर ये हमें बिल्कुल ठीक चाहिए। इसलिए जितने नियम बनाए कि एकांते, मटिका मध्य, निर्जने, निरुपद्रवे, स्थातव्यम हठ योगिना, कि हम ऐसी परिस्थिति में अपने शरीर को रखें जिससे कि हम सुरक्षित हों और हमारी जो साधना है वो निर्बाध हो। इसमें कौन-कौन सी ऐसी क्रियाएँ हैं जिनको हम प्रतिदिन, कोई ज़रूरी नहीं है कि उसमें हमें पसीने लेने हैं, कोई ज़रूरी यार है ही नहीं ऐसा, व्यायाम नहीं है, ये केवल बैठने के लिए, ध्यान के लिए अनुकूलता पाने का, शरीर को केवल तैयार करने का एक विधान है। जो शरीर के अभ्यास जब हम करते हैं तो हम बहुत रिगरस एक्सरसाइजेज करते हैं, बहुत अधिक मुड़ने तुड़ने घूमने संतुलन वाले अभ्यास करते हैं। वो हमारी जो शारीरिक रिक्वायरमेंट हैं, आवश्यकताएं हैं, उनकी पूर्ति के लिए है, उसके स्तर को ऊंचा उठाने के लिए है। लेकिन जब हम केवल प्रिपरेटरी एक्सरसाइज, जिसको हम कह सकते हैं आरंभिक, कि इतना मात्र करने के बाद फिर आप बैठें, उसके लिए ज़रूरी है कि हम अपनी जो स्पाइन है हमारी रीढ़, उसको तैयार करें। क्योंकि जितना भी चेतना का संचार है पूरे अस्तित्व में, यानी जो हमारा ये वाला ब्रह्मांड है, यत ब्रह्मांडे तत् पिंडे, तो इस पिंड में जितना भी अस्तित्व है उसमें चेतना का संचार जरूरी है। तो उसका जो आधार है वो है हमारी रीढ़। देर तक बैठना है, देर तक खड़े रहना है, देर तक चलना है, और हमारे जो षटचक्र हैं मतलब उनको अनुकूल बनाए रखना है, तो इसके लिए एक बार को पूरी रीढ़ को हमें ज़रूर छेड़ देना चाहिए ताकि वहाँ पर किसी तरह का कचरा जमा ना रहे। कचरा ऐसा नहीं कि वो साल छः महीने में इकट्ठा हो जाए तभी साफ़ किया जाएगा, प्रतिदिन ज़रा सा साफ़ कर देंगे तो फिर जितना रोज़ जमा हुआ उतना रोज़ साफ़ हो गया। और अगर वो कचरा जम गया, आपने महीनों साफ़ नहीं किया, तो फिर आपको विशेष व्यायाम, विशेष अभ्यास ऐसे ही करने पड़ते हैं जैसे आपको अपने घर की नाली से भी खुरच करके गंदगी को हटाना पड़ता है। तो रोज़ का कचरा रोज़ साफ़, ध्यान के अभ्यास से पहले, आत्म साधना के लिए बैठने से पहले, निश्चिंत भाव में स्वाध्याय के लिए, चिंतन के लिए बैठने से पहले, तो उतना छोटा सा काम हम करते हैं। इसमें पहले मैंने कहा कि स्पाइन को ठीक रखेंगे, और स्पाइन को ठीक रखने के जो तरीके हैं उसमें कुछ क्रियाएं खड़े होकर के हैं और कुछ क्रियाएं लेट करके हैं। बस इतना भी कर लेंगे तो फिर उसके बाद बैठने वाली अनुकूलता हो जाएगी। और इस काम में आपको मुश्किल से पंद्रह मिनट देने हैं, पंद्रह मिनट बस जैसे मैं कर रहा हूँ उनको एक बार करना और उसके बाद में आप समझने के लिए समय लगता है। मैंने इस बात की पृष्ठभूमि बनाने के लिए ही आपको इतनी चर्चा की। सीधे मैं क्रिया करता तो आप सोचते कि ये तो हम रोज़ ही करते हैं, इतना व्यायाम तो हम करते ही हैं या कर सकते हैं, तो पर्याप्त ना होता। तो ऐसे ही अभ्यास को भी आप देखें कि क्या कौन सी क्रियाएं हैं जो सीधे-सीधे आपके जो संचार व्यवस्था है उसको प्रभावित करती हैं और आपको ताज़ा बना देती हैं, जिससे कि आप पूरी ताज़गी के साथ अपना अभ्यास कर सकें। बस जितना जितना मैं करता हूँ उतना ही केवल अभ्यास करना है, ये हमें ध्यान रखना चाहिए। केवल सबसे पहले विरेचन, जो कि नासिक नाभि से हमारे पूरे शरीर के संचार व्यवस्था को और संप्रेषण को, जो इसको कहना चाहिए कि फीडिंग को कंट्रोल करे, ऐसे सांस भरना छोड़ना। पचास पचास के आप इसके राउंड ले लीजिएगा तीन। इसके बाद में आप आ जाते हैं मृणाल, हाथ को ऊंचा खींचा इस तरह से और बड़ी मस्ती के साथ, इसे व्यायाम समझ के ना किया जाए, इसको तैयारी समझ करके किया जाए, जितना हो सके दाएं बाएं ये मूवमेंट दे देना। मृणाल के बाद ये एजिलिटी प्रैक्टिसेस हैं, फिर आप स्कंद, जिससे कि पूरे स्पाइनल कॉलम को हम ट्विस्ट कर सकें। इसके बाद सर्वांग पुष्टि गति, इतना काम करेंगे। श्वास भरा और बिल्कुल मेरी तरह से ही श्वास छोड़ा, भरा, छोड़ा, भरा, छोड़ा। बाजू ऐसे कान के बीच में ही रहने चाहिए, कानों के साथ ही चिपके रहने चाहिए। इतना अभ्यास करिएगा। इतना करने के बाद में केवल पैर को छोटा सा अभ्यास यहीं दे दिया, इस प्रकार से और इस प्रकार से।
इतना काम। इसके बाद हम अभ्यास करते हैं लेट करके। लेट करके करने वाले अभ्यास में हम केवल पैरों को फोल्ड करेंगे, हथेली सिर के नीचे, इस प्रकार से दोनों घुटनों को मिलाए हुए, पैरों को भी इस तरह ही मिलाए हुए ये मूवमेंट करना, यानी आधा बाहर की तरफ, आधा भीतर की तरफ। चार पांच बार इस कार्य को करेंगे। उसके बाद फिर वापस, और फिर इसके बाद पैर को इस तरह से फोल्ड कर लेंगे कि तलवा जंघा से चिपक जाए, और इसी अभ्यास में हम आगे बढ़ते हुए वापस। ऐसे ही दूसरे पैर की तरफ भी करेंगे। इतना कार्य करने के बाद फिर हम पेट के बल आ जाते हैं ऐसे, और हथेली कंधों के नीचे लेकर के श्वास भरते हुए उठना और पैरों को पीछे लंबा रखते हुए इस प्रकार से दाएं बाएं विपरीत एड़ी की तरफ देखना। इतना कार्य करने के बाद फिर हम बिलाव की स्थिति में आ जाते हैं और पूरे स्पाइनल कॉलम को एक्टिवेट करते हैं। सांस भरना, सांस छोड़ना, हिप्स ऊंचे, चेहरा ऊंचा, फिर सांस छोड़ते हुए कमर ऊंची। इस तरह करने के बाद फिर हम मुक्त मेरु अभ्यास में आते हैं कि एड़ियों पर हिप्स टिके हुए हैं मेरे नीचे और बैठे हुए मेंढक जैसी मेरी आकृति है, ऐसे रुक करके और फिर हम धीरे से वज्रासन में बैठ जाते हैं। इसके बाद आप अपना जो निश्चिंत अभ्यास है, यानी इस कार्य में आपको मुश्किल से 10 से 15 मिनट का समय लगना चाहिए और इतना करने के बाद आप अपनी ध्यान की सेटिंग करें। ये कार्य चाहे आपको ध्यान के लिए या प्राणायाम के लिए, स्वाध्याय के लिए सुबह को बैठना हो, दोपहर को बैठना हो या शाम को बैठना हो। हाँ, मैं दोपहर भी कह रहा हूँ क्योंकि जो ऋषि परंपरा है भारत की, उसमें मतलब त्रिकाल साधना का विधान है। लेकिन अगर आप सुबह शाम बैठते हैं तो ठीक है, दोपहर को भी बैठते हैं तो ठीक है, लेकिन इतनी तैयारी हमें ज़रूर कर लेनी चाहिए, वरना जिस तरह की आज की जीवन शैली बनी हुई है उसमें ख़ास तौर से इस तरह की शिकायतें आती हैं कि जी हम मेडिटेशन में बैठते हैं, पद्मासन में बैठते हैं मेडिटेशन के लिए तो हमारे घुटने बेकार हो गए। कुछ लोग कह देते हैं कि हमारे कमर के निचले हिस्से में दर्द रहने लगा है और जब हम उठते हैं तो ये पूरा हिस्सा जो है वो कंजेस्टेड हमको महसूस होता है। और सिर्फ लोगों को ये भी शिकायत होती है कि हम ज़्यादा देर तक कमर सीधी करके नहीं बैठ पाते। तो ये तीनों ही तरह की शिकायतें कम से कम आपको तो फेस करनी नहीं पड़ेंगी यदि आप इस तैयारी के साथ अपना अभ्यास करते हैं। मैं जानता हूँ कि हम बहुत कुछ जानते हैं, आप बहुत कुछ जानते हैं, उतने के बाद भी अनुभव का अपना महत्व है। और सभी ग्रंथों के होते हुए भी, सभी शास्त्रों के होते हुए भी हमें ये तलाश रहती है कि चाहे मेडिकल साइंस पढ़ने की बात हो, चाहे इंजीनियरिंग की बात हो, चाहे योग विज्ञान की बात हो, हम तलाश करते हैं उस व्यक्ति की जिसने दो कदम चल कर के देखा है और उन सूत्रों को, उन सिद्धांतों को, उन, उस ज्ञान को अपने जीवन में अनुभव करके देखा है। अनुभव करके देखने में आप अपने आप को सुरक्षित महसूस करते हैं। आर्किमिडीज़ का सिद्धांत लोगों ने पढ़ा कि किस तरह से अगर कोई ठोस ज़मीन में आता है, ज़मीन पानी में डाला जाता है तो उसके जो भार में कुछ कमी आती है, ये कमी उस ठोस द्वारा हटाए गए द्रव के भार के बराबर होती है। तो इसी आधार पर फिर हम स्विमिंग का सिद्धांत यानी तैरना सीख लेते हैं, तैरने की बात जानते हैं। लेकिन उसके उसके बावजूद भी आपको तैरना सीखने के लिए कोई सी तैराक का, किसी तैरने का अभ्यास करने वाले व्यक्ति का संबल चाहिए। उससे आपको, आप निश्चिंत होकर के अभ्यास कर सकते हैं और आगे बढ़ सकते हैं। बस इस सत्र को ऐसा ही समझा जाए कि आपके रास्ते में आने वाली यात्रा आपको करनी है, बढ़ना आपको है, मार्ग आपका प्रशस्त होगा, लेकिन आपकी यात्रा को सुगम और सुरक्षित बनाने के लिए इस तरह की छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। बहुत शुभकामनाएं। हरिओम।